हास्तो तो इस वीडियो में हम लोग कंपेर करने वाले मेड़ेटेक के तरफ से अने वाला मेड़ेटेक डाइमेंडसीटी 6100 प्लस के साथ मेड़ेटेक के ही तरफ से अने वाला डाइमेंडसीटी 6080 का एंड देखते हैं इन दोना प्रसेसर में कौनसा प्रसेसर बेटर निकल क पर तो लॉंच डेट की जब से एकदम नेटेस्ट प्रोसेसर है डायमेंड सीटी 6100 प्लस मागर दोनों में ज्यादा कुछ फर्क देखने के लिए नहीं मलता आप आते हैं सीप्यू फैब्रिकेशन प्रोसेस पर दोनों ही प्रोसेसर सिक्स नामेटर फैब्रिकेशन प्रोसेस के उपर है इसका मतलब क्या है दोनों ही प्रोसेसर पे एनर्जी एफिशेंसी अच्छा देखने के लिए मिलता है हीटिंग इशू बहुत कम है और हम लोगों को अच्छा प्रोसेसर के साथ ही अब आते हैं सीप्यू क्लॉक स्पीड पर डायमेंड सीटी 6100 प्लस पे हम लोगेंडस के उपर डायमेंड सीटी 610,80 की बात करें तो यहाँ पर ट्रायमारी का दो कोड देखने के लिए मलता है को्टेक्स A76 के उपर ही मागर यहाँ पर क्लॉक स्पीड देखने के लिए 2.4 गीगार्ट्स और बाकी का छे एफिशेंसी कोड सेम देखने के लिए मलता स्ट्रक्चर में कुछ भी चेंजस देखने के लिए नहीं मिलता है सिर्फ जो डिफरेंस देखने के लिए मलता है तो एक में थोड़ा सा कम तो सीप्यू क्लॉक स्पीड के मौमले में यहां पर बेटर निकल के आता है डामेंट सेटी 6080 अब आते हैं जीप्यू पर यानि की ग जो की दो कोर का जीप्यू है यानि की डूवल कोर जीप्यू है एंड जिसको बनाया गया है सेवन नानोमेटर के उपर और जिसको क्लॉक किया गया है 950 मेंगा हर्ट के उपर अब आते हैं कैमेरा सपोर्ट पर यहां पर भी कोई भी डिफरेंस देखने के लिए नहीं मलता दोनों ही प्रोसेसर के साथ दोनों ही प्रोसेसर में डूवल इसपी का सपोर्ट देखने के लिए मलता है आईसपी का मतलब होता है इमेज सिग्नल प्रोसेसर जहां पर डूवल कैमेरा में 16 प्लस 16 मेगा पिक्सल और सिंगल कैमेरा में मैक्सिमम 108 मेगा पिक्सल तक का कैमेर का सपोर्ट देखने के लिए मलता है एक चीज हो सकता है कि आपका फोन सायद ये दोनों प्रोसेसर के साथ ही आता है मागा 1080p अप्टू 30 अपिस तक का वीडियो रिकोडिंग का ऑप्शन देखने के लिए मलता है तो इसका मतलब है ब्रैंड आपको तो मैकसिमियम वही तक का ही चाप्ट देखे वीडियो रिकोडिंग का सपोर्ट दिया है ओकए तो जो भी हो वीडियो रिकोडिंग के मामले में भी कोई थीए मामला बिजक्वील से देखने के लिए मलता है अब आते हैं रैम सपोर्ट पर दोनों ही प्रसेसर पर आप टू LPDDR4X तक का राम का सपोर्ट देखने के लिए मलता है और अगर LPDDR4X रैम यूज़ किया जाता है तो मैक्सिम्म रैम फ्रिक्वेंसी देखने के लिए मलता है 2133 MHz अब आता है स्टोरेज सपोर्ट पर यहां पर भी मामला बिल्कुल एक्जाक्टी सेम है दोनों ही प्रसेसर के साथ यह में सी 5.1 से लेकर UFS 2.0, UFS 2.1, UFS 2.2 तक का स्टोरेज का सपोर्ट देखने के लिए मलता है अब आता है डाउनलोड स्पीड पर Dimensity 6100 प्लस 5G network पर मैक्सिम्म डाउनलोड स्पीड देखने के लिए मिलता है अप्टू 3.3 Gbps तक जहां पर 6080 पर देखने के लिए मलता है अप्टू 2.77 Gbps तक तो डाउनलोड स्पीड के ममले में वेटा नहीं कलकाता है Dimensity 6100 प्लस mmweb support की बात करें 5G network पर तो दोनों ही प्रसेसर के साथ mmweb का support देखने के लिए नहीं मलता दोनों ही प्रसेसर सिर्फ sub 6 GHz का 5G को support करता है अब आता है वीडियो प्लेवेक पर तो दोनों ही प्रसेसर के साथ अप्टू 2K तक का वीडियो प्लेवेक का support देखने के लिए मलत 4,47,000 points के असपास जहाँ पर Dimensity 6080 को Android 2 version 10 पर देखने के लिए मिला है 4,54,000 points के असपास तो Android 2 की सबसे यहाँ पर slightly better निकल के आता है Dimensity 6080 अब आते हैं Geekbench Scores पर Single Core पर Dimensity 6100 Plus को देखने के लिए मिला है 733 points जहाँ पर Multicore पर देखने के लिए मिला है 1,917 points Dimensity 6080 की बात कर तो इसको Single Core पर देखने के लिए 768 points and Multicore पर देखने के लिए 2080 points तो Single Core and Multicore दोनों मुमलें पर यहाँ पर slightly better निकल के आता है Dimensity 6080 अब आते हैं Side by Side comparison पर कौन सा प्रोसेसर कौन सा रिबाटमेंट पर better perform किया शुराद करते हैं Dimensity 6100 plus से तो यह latest processor है मगर कुछ ज्यादा नहीं एक महीना ज्यादा latest processor है and 5G network download speed थोड़ा सा ज्यादा देखने के लिए मलता है इस processor के साथ जहाँ पर Dimensity 6080 की बात करें इस पर हम लोगों को थोड़ा सा ज्यादा CPU का clock speed देखने के लिए मलता है and बाकी maximum specification दोनों processor का बिल्कुल exactly same देखने के लिए मलता है तो आपको अगर थोड़ा सा better CPU performance चाहिए तो उस मामले में आपके लिए better होगा Dimensity 6080 तो overall पर अगर देखा जाए तो दोनों processor का maximum specification same है तो कोई overall का विना निकल के आता ही नहीं अब ये तो होगे on paper specification consequence of phones पर ये processor हम लोग को देखने के लिए मिलेगा यह है मुद्द की बात Dimensity 6100 Plus हम लोग का अभी तक देखने के लिए मिला है Realme 11 11X Narzo 60X Realme C67 5G Redmi 13C 5G Poco M6 5G पर जहाँ पर Dimensity 6080 की बात करें तो ये हम लोग को अभी तक देखने के लिए मिला है Redmi Note 13 5G Infinix Note 30 और लाभा स्टार्म 5G पर आप लोग कमेंट करके बताए कौनसा कौनसा प्रोसेसर का कौनसा कौनसा प्रोसेसर के साथ कंपेरिशन देखना चाहते हैं विडियो पस्नादर विडियो को लाइक कर देना चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को पाई